Hello iPhone X R users, iPhone X R के लिए एप्पल ने एक नया अपडेट रोल आउट करा है जो कि है iOS seventeen point beta one का नया अपडेट। तो आप इस अपडेट को अपने iPhone XR पे कैसे डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हो, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो इस अपडेट का जो साइज़ रहने वाला है iPhone XR पे आपको five point eight G B के आसपास देखने को मिलने वाला है। इस अपडेट को इंस्टॉल करने से पहले आपके डिवाइस में इनफ स्पेस होनी चाहिए, जैसे कि कुछ इस तरह से आपके स्पेस होनी चाहिए। मैक्सिमम से मैक्सिमम आपके फ़ोन में टेन जी बी के आसपास की जो स्पेस है वो फ्री होनी चाहिए, क्योंकि इस अपडेट का size five point eight G B है। तो चलिए बात करते हैं कैसे इसको आपको इंस्टॉल करना है iPhone XR के ऊपर। तो सबसे पहले आपको सफारी ब्राउज़र को ओपन करना है। मेक श्योर करें कि आपका जो नेटवर्क है वो स्टेबल होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक जगह पर स्टक हो जाए। तो इसलिए आपको वाईफाई कनेक्शन को यूज़ करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है एप्पल बीटा प्रोग्राम। जैसे ही यहाँ पर टाइप करोगे एप्पल बीटा प्रोग्राम, आपके सामने ये एप्पल की बीटा प्रोग्राम की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी। यहाँ पर आपको सिंगल टैप करना है और यहाँ पर आपके सामने ये वेबसाइट का इंटरफेस चेक कर सकते हो। और यहाँ पर आप देख सकते हो साइन अप और साइन इन का ऑप्शन है। कौन से बटन पे टैप करना है, अगर आप इसके ऊपर ऑलरेडी एक मेंबर हो तो आपको यहाँ पर साइन इन पे टैप करना है। अगर आप इसके ऊपर मेंबर नहीं हो तो आपको साइन अप के ऊपर टैप करना है। आपको अपनी एप्पल आईडी के साथ इसे साइन अप करना है। यहाँ पर आपको साइन इन के ऊपर टैप कर देता हूँ मैं, क्योंकि मैंने यहाँ पर ऑलरेडी एक मेंबर यहाँ पर क्रिएट कर रखा है। तो उसके बाद आपकी जो स्क्रीन है आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन दिखाएगी। एप्पल आईडी के ऊपर आपको कंटिन्यू करना है, फेस आईडी को यूज़ करेगा आपका डिवाइस। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा डन का बटन। तो उसके बाद नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा और यहाँ पर आपके सामने गाइड फॉर बीटा सॉफ्टवेयर और प्रोग्राम की ऑप्शन दिखाएगा। अब आपको यहाँ पर गेट स्टार्टेड के ऊपर एनरोल your iOS device के ऑप्शन को टैप कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ओपन बीटा अपडेट्स की ऑप्शन आ चुकी है। इस ऑप्शन के ऊपर आपने टैप करना है। जैसे ही टैप करोगे आपकी सेटिंग्स की एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली यहाँ पर ओपन हो जाएगी। अब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा एक नया ऑप्शन iOS seventeen का पब्लिक बीटा और iOS seventeen का डेवलपर बीटा। आपको यहाँ पर डेवलपर बीटा को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको बैक चले जाना है। बैक जाओगे तो आपके सामने ये नया अपडेट शो होने शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर आप इस तरह से अपने iPhone XR के ऊपर इस नए अपडेट को डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हो। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर दें, अपने चैनल को भी जो सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को जो प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में। So guys thanks for watching.